हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel online Shikshan पर। बच्चों, deled 4th semester की आपकी मैथमेटिक्स की क्लास हो चुकी है। अब से पहले आपकी एक क्लास हुई है, उसमें हमने सिलेबस डिस्कस किया था, यानी आपका कोई भी सिलेबस अभी यहाँ पर छूटा नहीं है। आज से आप क्लास को कंटिन्यू करते हैं तो आपके अच्छे मार्क्स आएंगे। आज की इस वीडियो में हम deled 4th semester के मैथमेटिक्स जो बेसिक से क्लास स्टार्ट की गई है, आज आपकी पहली वीडियो में हम यूनिट नंबर 4 को करेंगे, क्योंकि यूनिट नंबर 4 से आपके 2 मार्क्स के प्रश्न आते हैं, यानी लॉन्ग क्वेश्चन आता है, किससे? माध्यिका और बहुलक से। इसीलिए यूनिट नंबर 4 का नाम भी है वर्गीकृत आंकड़ों की माध्यिका एवं बहुलक की गणना करना। ठीक है, आप अच्छे से अपने नोट्स बनाएंगे और अच्छे से अपनी प्रिपरेशन करेंगे। बिल्कुल सही, एक बार बता दीजिए आप तक आवाज़ और वीडियो ठीक ठाक पहुंच रही है, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? फिर आगे की क्लास को हम कंटिन्यू करते हैं और जल्दी से अपने फ्रेंड्स दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, अपने कॉलेज ग्रुप में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए करते हैं शुरुआत इस यूनिट की। हम क्वेश्चन से भी कुछ लिए हैं, तो सबसे पहले यूनिट का नाम पढ़ते हैं भाई, अवर्गीकृत आंकड़ों की माध्यिका एवं बहुलक की गणना। तो इसमें दो शब्द हैं जिनके बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे, माध्यिका और बहुलक। ये दो है जिनके बारे में हमें पढ़ना है, बहुलक और माध्यिका। ठीक है, तो भाई सबसे पहले माध्यिका की डेफिनेशन पता होनी चाहिए। माध्यिका मतलब मीडियन, इसकी डेफिनेशन भी आपको पता होनी चाहिए। और देखते हैं, मैंने यहाँ पर लिखी हुई है, आप इसको अपनी नोटबुक में नोट करेंगे, क्योंकि एक मार्क्स में आपसे पूछ लिया जाता है कि मीडियन की डेफिनेशन बताइए, मीडियन की परिभाषा बताइए या माध्यिका की परिभाषा बताइए। ठीक है, आपको ये भी याद करना है कि इन हिंदी में आप माध्यिका कहेंगे, इंग्लिश में आप उसे मीडियन कहेंगे। किसी समूह श्रेणी के पदों को आरोही या अवरोही क्रमों में रखने पर मध्य पद के मान को माध्यिका कहते हैं। क्या इसका अर्थ आप समझ पाए? अगर नहीं समझ पाए तो मैं अपने शब्दों में बताता हूँ। भाई कोई आपसे डिजिट दी गई है इस तरीके से, जैसे 8, 15, 20, 9, 2, 7, इस तरीके से आपको यूनिट, अ, डिजिट दी गई है। इसको आपको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर, मतलब आरोही या अवरोही। आरोही मतलब होता है बढ़ता क्रम, अवरोही मतलब होता है घटता क्रम, यानी डिसेंडिंग ऑर्डर, राइट।
ठीक है, अब इसको आपको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है। कैसे करेंगे? सबसे पहले भाई दो आता है तो सबसे छोटी यूनिट दो है, उसके बाद जो है सात आता है, सात, इसके बाद क्या आएगा, आठ आएगा, आठ लिख लिया, आठ के बाद नौ आएगा और नौ के बाद आता है पंद्रह, पंद्रह के बाद आता है बीस। कितनी डिजिट हो गई? एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः। ठीक है, असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में हमने कर लिया। तो माध्यिका कैसे निकालेंगे भाई? दो डिजिट, देखो अगर ये इसका एक फॉर्मूला भी होता है, उसको आप नोट कर लीजिए माध्यिका का, यहाँ पर करवा देता हूँ उसका फॉर्मूला नोट। भाई अगर n है, n बटे टू, एक फॉर्मूला तो ये होगा, नहीं तो n प्लस वन बटे टू। क्या आप सभी देख पा रहे हैं? इन दो में से कोई सा एक फॉर्मूला लगेगा। N मतलब है संख्या ऑफ नंबर्स, मतलब नंबरों की संख्या। कौन सी? ये वाली, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः होगी तो छः एन हो गया। ठीक, तो यहाँ पर लिखेंगे सिक्स एन, मतलब एन की जगह तो सिक्स आ गया और बटे टू। ठीक, तो तीन इधर से छोड़ दी, <clears throat> तीन इधर से छोड़ दी, तो बात बनी क्या? नहीं बनी। तो इसीलिए आपको क्या करना है, बीच की दो संख्या निकालनी है। जैसे आपको दिख रहा है दो इधर छोड़ दी, दो इधर, बीच की दो पकड़ ली, आठ और नौ, आठ आठ सोलह और एक सत्रह, सत्रह बटे दो, यानी फॉर्मूले में रख दिया हमने एन बाई टू, सत्रह बटे टू, तो आठ साढ़े आठ आ जाएगा, ये इसका उत्तर हो जाएगा, मीडियन निकल गई। इसी तरीके से आगे देखो मोड के बारे में जानते हैं, मोड क्या होता है। चलो जी, मोड क्या होता है? बहुलक, इंग्लिश में मोड कहते हैं, हिंदी में उसे बहुलक कहते हैं। इसके बारे में भी जान लीजिए। चर राशि के उस मान को जिसका बारंबारता सबसे अधिक हो उसे बहुलक कहते हैं। भाई ये तो उससे भी सिंपल है। कैसे भाई? जैसे यहाँ पर आपको संख्या दी गई है दो दो तीन सात, फिर से दो, फिर से छः, फिर से दो, फिर एक, दोबारा से फिर दो दे दिया। तो भाई जो संख्या सबसे ज़्यादा बार आती है, कौन सी संख्या ये सबसे ज़्यादा बार, बताइए इसमें कौन सी ऐसी संख्या है जो सबसे ज़्यादा बार आई है? आप ही बताइए कमेंट में जल्दी से, कौन सी संख्या ऐसी है? तो भाई दो ऐसी संख्या है ये वाली कि जो सबसे ज़्यादा बार आई है। तो कितनी बार आई है? ये पांच बार आई है, तो इसलिए सबसे ज़्यादा बार है, तो बहुलक भी दो ही होगा। यानी जो संख्या सबसे ज़्यादा बार रिपीट होती है उसे ही बहुलक कहते हैं, उसे ही मोड कहते हैं, राइट।
चलो जी, अब आगे इस ये समझने का इस यूनिट में इतना ही था। आगे मैं आपको कुछ क्वेश्चंस कराता हूँ। दस क्वेश्चन हैं, छोटी सी एक क्लास है, छोटी सी ये यूनिट है। दस क्वेश्चन मैं इसके आज आपको कराऊंगा, बाकी कुछ क्वेश्चन मैं इसके कल आपको डिस्कस कराऊंगा। तो आपके सामने अभी ये नौ दस प्रश्न हैं जो आपको एक एक करके सोल्व करने हैं। तो बहु विकल्प में यानी क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे, एक नंबर में पूछ लिए जाते हैं। जो मैंने आपको अभी बहुलक और माध्यिका पढ़ाया उसी से ये क्वेश्चन है। तो आपके सामने पहला क्वेश्चन है सत्रह, तेरह, सोलह, बारह, ग्यारह, अट्ठारह, नौ, इसमें से माध्यिका बताइए। तो बताइए जल्दी से। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको जो ये संख्या होती है इनको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना है। तो चलिए हम असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में ही इनको पहले लगाएंगे, उसके बाद आपका सही जवाब आएगा। अब तक अगर, अगर आपकी ये गलती होती थी तो आगे इन क्वेश्चंस में आप गलती नहीं करके आएंगे, बिल्कुल सही। क्या सब बच्चों के समझ आ रहा है? जल्दी से बता दीजिए। बिल्कुल सही। वह सबको गुड इवनिंग। तो भाई गुड इवनिंग गुड मॉर्निंग में ध्यान मत दिया करिए, आप क्वेश्चन समझिए और इस क्लास को लेने के बाद अपना फीडबैक जरूर दीजिए। मैं सबके कमेंट देखता हूँ, लेकिन रिप्लाई मैं बहुत कम के करूँगा, क्योंकि अभी आपका पढ़ने का समय है और मैथ्स में आप ज़्यादातर कमज़ोर भी हैं। तो इसको असेंडिंग ऑर्डर में लगाते हैं। चलो जी, मैं कहाँ लगाऊँ इसको, जूम कर लेता हूँ, इतना ही होगा। चलो यहाँ पर लगा दूँ। सबसे छोटी संख्या कौन सी है? नौ। उसके बाद कौन सी संख्या आएगी भाई? नौ के बाद आएगी ग्यारह। के बाद कौन सी आएगी? ग्यारह के बाद आएगी बारह और फिर आएगी आपकी तेरह। उसके बाद कौन सी आएगी? तेरह के बाद, तेरह के बाद आती है आपकी सोलह, सत्रह और अट्ठारह। सोलह, सत्रह और अट्ठारह हो गई क्या पूरी? तीन तीन छः एक सात, तीन तीन छः एक सात, बिल्कुल सही जवाब। तो भाई इसमें बताना है आपको कौन सी संख्या आपकी मीडियन होगी, यानी माध्यिका होगी। तो जल्दी से इसका सही जवाब बता दीजिए। तो मैंने आपको बताया था कि अगर संख्या दो चार छः आठ हो तो प्लस वन करके डिवाइड करना है, अन्यथा आपको इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। कैसे भाई? दो चार छः अगर संख्या होती है पेयर में तो डायरेक्ट दो से भाग देना है, अन्यथा आपको वन एन प्लस वन बटे टू वाला फॉर्मूला लगाना है। जैसे इसमें संख्या कितनी है? एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात संख्या है। चलो जी, तो सात प्लस एक कितनी?
आठ होगी, आठ बटे दो यानी चार। तो चौथे नंबर की जो संख्या होगी वही हमारा मीडियन होगी। एक दो तीन चार, तेरह हमारा मीडियन है। ये तो था फॉर्मूले के हिसाब से, आप इसी तरीके से एग्जाम में करके आएंगे। लेकिन मैं आपको एक बार आंसर चेक करने का डायरेक्ट तरीका भी बता देता हूँ। भाई आप इसे असेंडिंग ऑर्डर में लगाइए, आप इधर से छोड़ते चलिए भाई, इधर से या डिजिट छोड़ दे, इधर से या इधर से ये, इधर से ये, इधर से ये, इधर से ये, जो बीच में बची वही हमारी मीडियन। ठीक है, माध्यिका आपके समझ आया। तो भाई बीच की जो संख्या बची तेरह, वही हमारी मीडियन आ गई। तो अब कैसे पता चलेगा, ये रहा तेरह, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। जिस जिस भी कैंडिडेट ने ऑप्शन नंबर ए दिया है वो बिल्कुल सही है। चलो जी अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन, प्रथम दस अभाज्य गुणन गुणकों की माध्यिका है। प्रथम दस गुणज कौन से होंगे, कौन बच्चा बताएगा? शुरू के दस जो है अभाज्य गुणकों, अभाज्य होने चाहिए शुरू के दस। तो चलिए बताइए, मैं भी बताता हूँ। सबसे पहले आपका आ जाएगा एक, एक आ गया। इसके बाद तीन, पाँच, बच्चे बता भी रहे हैं बिल्कुल सही, एक तीन पाँच। उसके बाद सात, और उसके बाद आता है आपका नौ नहीं आएगा, ग्यारह, ग्यारह के बाद आएगा तेरह। ठीक है, प्रथम दस अभाज्य गुणजों की माध्यिका। तो भाई तीन चार पाँच छः हो चुके हैं। तेरह के बाद कौन सा आएगा? तेरह के बाद आएगा सत्रह, सत्रह के बाद तेईस। तो यहीं से आप देख लीजिए भाई दस पूछिए ना, दस, तो दस में कौन सी होगी बताइए भाई। दस संख्या है तो उधर से भी कट करो उधर से भी करो, यानी तीन चार एक पाँच, फोर्टीन बाई टू। अभी मैं देख लेता हूँ इसका जो जवाब क्या आएगा। चलो जी बताओ, प्रथम दस गुणजों की संख्या का माध्यिका क्या होगी? एक तीन पाँच सात और भाई ग्यारह तेरह सत्रह तेईस, तो कितने हो गए? तीन तीन छः सात आठ, भाई नौ दस, एक और रह गया सत्ताईस, सत्ताईस के बाद क्या आएगी? इकतीस होगी दस। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। तो क्या निकालना है इनका माध्यिका। मीडियन कैसे निकालेंगे? बीच की दो, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है।
बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं आप। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी बारह। कैसे आएगा? क्योंकि वो देखो पाँच डिजिट आपने इधर से छोड़ दी, ठीक। देखो भाई इधर से ये कट होगी, इधर से ये होगी, यहाँ सत्ताईस कटी, इधर से तीन कटी, तेईस कटी, पाँच, सात से बची बीच की दो डिजिट ग्यारह और तेरह। ग्यारह और तेरह कितने होता है? तीन और एक चार, एक दो चौबीस। चौबीस को आप दो से भाग देंगे तो आपका आ जाएगा उत्तर बारह। बारह किस ऑप्शन में है? तो बारह ऑप्शन नंबर बी में है, तो आपका सही जवाब बारह आ जाएगा, राइट। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक परिवार के आठ सदस्यों की उम्र ये है तीन, पाँच, आठ, ग्यारह, इकतीस, पैंतीस, पचपन और भाई उनसठ। तो इस परिवार के माध्यिका की उम्र बताइए। भाई सबसे जो माध्यिका है मतलब उसकी उम्र बतानी है, तो जल्दी से कैलकुलेट करेंगे सभी बच्चे। कैसे कैलकुलेट करेंगे? माध्यिका निकालना मैंने अभी बताया है कि भाई आपको बीच की संख्या लेनी है। अगर आपकी संख्या आठ है तो भाई एक फोर्थ और फिफ्थ नंबर की लेंगे, और अगर नौ है तो चार इधर छोड़ दो, चार इधर, बीच वाली संख्या तीन, तीन छः सात आठ है ये संख्या आपकी। और इसका सही जवाब आप कैसे निकालेंगे, तो चलिए निकालते हैं। बिल्कुल सही आपका उत्तर आ जाएगा। तो भाई ये वाली जो है बीच की संख्या है, राइट। इसको ऐसे भी निकाल सकते हैं, तीन चार आठ, तो आठ बटे दो चार, तो फोर्थ नंबर की और फिफ्थ नंबर की संख्या आपकी ये हो जाएगी। मतलब तीन इधर से कट कर दी, तीन इधर से, ग्यारह और इकतीस को जोड़ लिया, दो और चार बयालीस को दो से भाग दिया इक्कीस, तो इक्कीस आपका जवाब आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जितने भी कैंडिडेट ने बताया बिल्कुल सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर। इस तरीके का क्वेश्चन आपका आता है आपके एग्जाम में, दो मार्क्स में आपका क्वेश्चन आता है, तो ये भी आपको समझना बहुत ज़रूरी है। तो भाई ये पद दिए गए हैं, इसको आप कैसे समझेंगे और इसमें बहुलक निकालना है। बहुलक मैंने अभी आपको पिछले पेज पर यहाँ पर बताया भी था। बहुलक मतलब मोड, जो संख्या सबसे ज़्यादा बढ़ाए उसे ही बहुलक कहते हैं, उसे ही मोड कहते हैं। तो इसमें कौन सा है? तो भाई इस क्वेश्चन को देखो, ऐसे समझो आप कि भाई दस जो है वो पांच बार आया हुआ है इस तरीके से, दस दस।
इसका मतलब ये हुआ, ठीक। अब ये 20 है जो वो 8 बार रिपीट हुआ है, इस तरीके से 8 बार, ठीक। 30 है जो वो 20 बार रिपीट हुआ है, यानी जो सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुआ है वो हमारा 30 है, यानी इनमें सबसे ज़्यादा बार, यानी बारंबारता मतलब कंटिन्यू रिपीट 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 है, बारंबारता का मतलब कितनी बार रिपीट हुआ है, तो 20 बार रिपीट हुआ है। क्या रिपीट हुआ है? 30 रिपीट हुआ है, तो इसका सही जवाब सी आ जाएगा, 30। किसी को कोई दिक्कत? जो सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुआ है वो इसमें पूछा है, क्योंकि बहुलक यानी मोड उसे ही कहते हैं जो सबसे ज़्यादा बार रिपीट होता है। इसमें सबसे ज़्यादा बार रिपीट 30 हुआ है, यानी 30 जो है वो 20 बार रिपीट हुआ है इस तरीके से, यानी 20 बार मतलब 1 2 3 4 5 इस तरीके से रिपीटेशन हुआ है उसका। अगला क्वेश्चन, प्राप्तांकों 22 24 27 22 28 24 23 24 25 और 23 का बहुलक होगा। बहुलक, इसमें भी बहुलक ही निकालना है, यानी आपको मोड ही निकालना होगा, मोड मोड ही निकालना है, मतलब जो सबसे ज़्यादा बार रिपीट होगा। तो कैसे पता करेंगे भाई? 22 जो है एक बार, दो बार, ठीक है, 22 जो है हमारा दो बार रिपीट हुआ है, ठीक, ऑप्शन के हिसाब से ही चलते हैं। 23 कितनी बार रिपीट हुआ है? 23 जो है हमारा दो बार रिपीट हुआ है ये भी, ठीक। 24 देखते हैं, 24 1 2 3, 24 जो है वो 3 बार रिपीट हुआ है और बाकी बचा 28, 28 हमारा एक बार रिपीट हुआ है। तो बता दीजिए इसका सही जवाब कौन सा होगा, मोड यानी बहुलक कौन सा होगा? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल ठीक है। 24 जो है वो 3 बार रिपीट हुआ है, एक यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ, इसलिए यो बहुलक होगा। किसी को कोई दिक्कत? आपके मैथ समझ आ रहा है या नहीं, जल्दी से बता दीजिए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है आंकड़ों यानी 3 5 7 3 2 0 3 5 का बहुलक क्या होगा? बहुलक वही सेम बात, मोड यानी रिपीटेशन, नंबर ऑफ रिपीटेशन बताना है। तो भाई देखिए ऑप्शन से ही चलते हैं। 0 कितनी बार आया है? 0 आया है एक बार। 3 कितनी बार आया है? भाई 0 काट दिया हमने, 3 1 2 3, 3 आया है 3 बार। 5 देखते हैं, 1 2, 5 आया है 2 बार और 7 आया है एक बार। तो इसका जो बहुलक होगा वो कौन सा होगा अब बता दीजिए, बताइए जल्दी से।
तीन जो है तीन बार आया है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। इस तरीके के मासूम मासूम से क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं जो आप अपने एग्जाम में गलत करके आते हैं, तो ऐसे क्वेश्चंस कभी गलत नहीं करने हैं, अच्छे से अपनी तैयारी करनी है। और चलिए एक दो तीन तीन क्वेश्चन और बचे हैं आपके आज की क्लास में, बाकी कल की क्लास में करेंगे। जैसे भाई सात नहीं सात तो एक क्वेश्चन नंबर है, चार पाँच सात ग्यारह नौ चार सात दस चार का बहुलक क्या होगा, मोड क्या होगा, मोड के ही क्वेश्चन है आपके तीनों। तो बता दीजिए भाई सात कितनी बार आया है, एक दो, दो बार आया है, तो चार कितनी बार आया है, एक दो तीन, चार आ गया तीन बार। नौ कितनी बार आया है, नौ आया है एक बार, और दस कितनी बार आया है, दस आपका सिर्फ एक बार। ठीक है, तो आपका कितनी बार आया है, चार आया है तीन बार, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब होगा आपका। जितने भी कैंडिडेट दे रहे हैं सात वे का बी, तो वो बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही जवाब है आपका। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आप समझ पा रहे हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है किसी भी क्वेश्चन में, किसी को कोई डाउट होगी तो वो मुझे बताएगा, उसका सॉल्यूशन भी मैं करूँगा। चलो जी, दस विद्यार्थियों की आयु आठ सात नौ आठ दस आठ ग्यारह आठ आठ सात और आठ है, तो भाई इनमें बहुलक बताना है कौन सा है, यानी मोड बताना है आपको कौन सा है। तो भाई सात, जैसे ऑप्शन के हिसाब से ही इनको काउंट करते हैं, जैसे ऑप्शन नंबर ए में हमें सात दिया है तो सात गिन लो कितनी बार आया, एक दो, दो बार आया है आपका सात रिपीटेशन। आठ कितनी बार आया है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार आ गया भाई, शायद यही उत्तर होगा। नौ जो है वो आपका एक बार आया है और दस आपका एक बार आया है। तो बता दो जी कौन सा उत्तर होगा आठवें का। आठवें का ऑप्शन नंबर बी, आठ जो है वो छह बार रिपीट हुआ है, इसलिए आपका मोड भी आठ ही होगा। आज का आपका लास्ट क्वेश्चन, बड़ी छोटी सी एक क्लास थी लेकिन आपकी एक यूनिट इसमें फिनिश हो गई, दो मार्क्स आपके पक्के। कल मैं आपको और कुछ ग्राफ इसके इस तरीके के क्वेश्चन कराऊंगा जो आपके एग्जाम में आते हैं, इस तरीके के थोड़ा लेवल बढ़ा के क्वेश्चन पूछूंगा और कल के बाद ये आपकी यूनिट समाप्त हो जाएगी। एक परीक्षा में तीन छात्रों के प्राप्तांक तीन पाँच चार तीन दो तीन दो जीरो छात्रों के प्राप्तांकों को का बहुलक होगा, तो इसमें भी आपको मोड ही निकालना है। ये बात आप ध्यान रखना, आप मोड निकालेंगे, मीडियन निकालेंगे या मीन निकालेंगे। एक मीन भी होता है, अगर आपके, चलो थोड़ी देर में बताता हूँ, पहले इसका जवाब देते हैं। तीन पाँच चार तीन दो एक, इसमें जो है बहुलक छांटना है, तो सबसे पहले दो को ढूंढ लीजिए, एक दो, दो आया है दो बार, तीन एक दो तीन, तीन आया है तीन बार, चार कितनी बार आया है, चार आया है सिर्फ एक बार, और पाँच आया है सिर्फ एक बार। तो इसमें जो बहुलक होगा वो ऑप्शन नंबर बी यानी तीन आया है तीन बार। ठीक है, तो जैसे आपको मैंने बताया मीडियन और मोड के बारे में, एक आपका बेटा होता है मीन। मीन में क्या होता है, यानी माध्य। मीन का मतलब क्या होता है, माध्य। ठीक, इसके हम औसत भी कह सकते हैं। औसत आप सभी निकाल सकते हैं। औसत कैसे निकालते हैं, जैसे एक बच्चे की उम्र है बीस साल, दूसरे की है तेईस साल, और एक की है अट्ठाईस साल, और एक की है बीस साल। इस तरीके से अगर आपको औसत निकालना हो, उम्र का औसत निकालना हो, तो आप कैसे निकालेंगे, इन सबको पहले एक बार जोड़ लीजिए, यानी 20 प्लस तेईस प्लस अट्ठाईस प्लस बीस, तो कितना हो जाएगा, बीस बीस चालीस, साठ सत्तर अस्सी अट्ठासी, और अट्ठासी और तीन, अट्ठासी और तीन कितने हो गए, ग्यारह, यानी इक्यानवे। अब इक्यानवे को हमें जैसे यहाँ पर देखिए इक्यानवे हो गया इनका पूरे का टोटल। ठीक, इक्यानवे के बाद जो हम इसे जितनी संख्या होगी उतने से भाग दे देंगे, यानी एक दो तीन चार, चार से भाग देंगे तो आपके सामने आपका औसत आ जाएगा, आपका माध्य आ जाएगा, आपका मीन आ जाएगा। इसकी डेफिनेशन भी पूछी जा सकती है तो आप बना के लिख देंगे। अब इक्यानवे को चार से भाग देना है तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं, चार दूनी आठ बचा एक ग्यारह, चार दूनी आठ नौ दस ग्यारह, तीन बचा रिमाइंडर। अब इसे आगे भी करना चाहो तो पॉइंट लगा के जीरो लगा लो, चार चौक सोलह, चार पंजे बीस, चार छिक चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस। अब यहाँ बचा दो, लगा दी जीरो, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, चार चौक सोलह, चार पंजे बीस, तो यहाँ पर आ गया भाई पाँच, बाईस पॉइंट सात पाँच आपका उत्तर आ जाएगा, यानी मीन आ जाएगा। ठीक है, और ये इस तरीके की जो कैलकुलेशन मैंने करके दिखाई, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए दिखाई, क्योंकि आपसे आपके एग्ज़ाम में 2019 में इस तरीके का क्वेश्चन आया था कि किन्हीं भी दो डिजिट की मल्टीप्लाई कैसे करेंगे पूरी डिटेल में बताइए। तो आपको उसमें कैसे बताया गया था, जैसे 21 गुणा इक्कीस, सिर्फ आप ऐसे दो डिजिट आपको लेनी थी और इसकी मल्टीप्लाई करके आपको दिखाना था। इसी तरीके से अगर आ जाए कि भाग कैसे करेंगे तो आप क्या कर पाएंगे। अब इसको जैसे ऐसे करना था गुणा एक एकम एक, एक दूनी दो, यहाँ पर आ गया, यहाँ पर मल्टीप्लाई का निशान, दो एकम दो, दो दूनी चार, तो टोटल कितना हो गया चार, चार एक। इस तरीके से सिर्फ आपको करना था और आपके दो नंबर पक्के थे।
डीएलएड के 4th सेमेस्टर के एग्जाम में 2019 में इस तरीके का ये क्वेश्चन आया था। कल की क्लास में मैं आपको ये क्वेश्चन भी दिखा दूंगा, क्योंकि आप जो है यकीन नहीं करेंगे। बाकी आपके 10 क्वेश्चन हो चुके हैं और किसी को कोई डाउट होगा तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करेंगे, उसका रिप्लाई आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, इस वीडियो को भी खूब अपने फ्रेंड दोस्तों के साथ कॉलेज ग्रुप में शेयर कर दीजिए, ताकि सबको पता चले कि भाई फ्री में मैथ्स की या बाकी सब्जेक्ट की भी क्लासेज स्टार्ट हो चुकी है। मिलते हैं कल वाली क्लास में और सुबह मिलेंगे आपको 10:30 बजे आरंभिक स्तर पर भाषा वाली क्लास में। Okay bye, take care, tata, bye bye.